Hello everyone, welcome back to my channel Learn with Ruchi. Today we are going to do factorization for class 8. But factorization start करने से पहले हम लोग थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि what are factors. A factor of a number is an exact divisor of that number. For example, हम एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाती हूँ। सिक्स के फैक्टर्स होते हैं one, two, three and six. Hope ये आपको पता है because you are in eighth class. Now अगर हम इसमें देखते हैं तो one is the smallest factor and six is the largest factor. तो इससे हमें क्या पता चलता है कि वन जो है स्मॉलेस्ट फैक्टर होता है ऑलवेज फॉर एवरी नंबर। ठीक है, ये मैं आपको प्रॉपर्टीज बता रही हूँ फैक्टर्स की। वन हमेशा स्मॉलेस्ट फैक्टर होता है एंड जो नंबर इटसेल्फ होता है ये हमेशा लार्जेस्ट फैक्टर होता है एंड जो बाकी के फैक्टर्स आते हैं वो वन और नंबर इटसेल्फ के बीच में आते हैं। ठीक है, अब अगर हम सिक्स को लिख देते हैं two into three, two into three मतलब टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा। तो ये क्या है, प्राइम नंबर्स। तो जब हम किसी भी नंबर को उसके प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में लिखते हैं तो उसको हम प्राइम Factorisation बोलते हैं और ये इसके प्राइम फैक्टर्स हो गए। Two and three prime factors हो गए। इट मीन्स टू को हम आगे रिड्यूस नहीं कर सकते, थ्री को रिड्यूस नहीं कर सकते, क्योंकि because two and three prime numbers हैं, जो प्राइम नंबर्स होते हैं वो आगे रिड्यूस नहीं हो पाते। ये हो गए फैक्टर्स, प्राइम Factorisation. अब जिस तरीके से हम नेचुरल नंबर्स को फैक्टराइज करते हैं, ठीक है, प्राइम Factorisation करते हैं, उसी तरीके से हम algebraic expressions को भी फैक्टराइज कर सकते हैं। अब इसका मैं एक एग्जांपल ले लेती हूँ। फॉर एग्जांपल एक algebraic एक्सप्रेशन है five x x plus three. अगर आपको algebraic एक्सप्रेशन नहीं पता what is an algebraic expression, please check out my video for that. अब हम इसके फैक्टर्स निकालेंगे। ठीक है, अब algebraic एक्सप्रेशन के जब हम फैक्टर्स निकालते हैं तो वो कोई नंबर भी हो सकते हैं, वेरिएबल भी हो सकते हैं या कोई एक्सप्रेशन भी हो सकता है। ठीक है, अब मान लीजिए आपने ये एक एक्सप्रेशन था, इसके फैक्टराइज करना है, मीन्स इसके फैक्टर्स क्या क्या है। अब देखिए फाइव है नंबर, इसको आगे रिड्यूस कर सकते हैं? No, because it's a prime prime number, तो इसको और, और आगे रिड्यूस नहीं कर सकते। एक्स एक्स ही रहेगा, एक्स प्लस थ्री ही रहेगा। अब ये पूरी एक टर्म है, ठीक है, ये एक टर्म है। मैंने आपको पहले भी बताया algebraic एक्सप्रेशन में कि टर्म क्या होती है, जब बीच में मल्टीप्लाई होता है तो टर्म होती है, प्लस माइनस होता है तो वो टर्म डिवाइड हो जाती है। लेकिन ये पूरी एक टर्म है। अब आप कहेंगे कि यहाँ तो बीच में प्लस आ रहा है, बट ये जो प्लस आ रहा है ये ब्रैकेट के बीच में आ रहा है, ठीक है, ये ब्रैकेट में इंक्लोज्ड है एंड ये पूरा जो है इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इट मीन्स ये पूरी एक टर्म है। अब हमने इसको, इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, राइट। तो इट मीन्स इस एल्जेब्रिक इस algebraic एक्सप्रेशन के फैक्टर्स क्या हुए, five comma x comma x plus three.
It means these are the prime factors because इनको हम और आगे रिड्यूस नहीं कर सकते हैं। फाइव फाइव ही रहेगा, एक्स एक्स ही रहेगा, x plus three x plus three रहेगा, दे आर इररिड्यूसिबल। तो इट मीन्स इस algebraic expression के फैक्टर्स हो गए, then these are the irreducible factors. अब मान लीजिए यहाँ पे फाइव की जगह सिक्स होता तो हम कैसे लिखते हैं फैक्टर्स, एक्स, एक्स प्लस थ्री और टू के प्राइम फैक्टर्स क्या क्या होते हैं, टू इंटू थ्री, टू थ्री ज़ा सिक्स होता, ठीक है। तो ये हो गए इसके फैक्टर्स। अब एक मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहती हूँ। अब आपको आई थिंक यहाँ तक समझ में आ गया, नहीं आया तो प्लीज़ थोड़ा सा रिवाइंड करके देखिएगा, but this is very easy. अब आपको फैक्टर्स, प्राइम फैक्टर्स ये सब आ गए, ठीक है। algebraic expression के फैक्टर्स कैसे हम निकालते हैं ये भी आ गया। उसको और जब तक रिड्यूस करना है जब तक और आगे रिड्यूस होने के लिए वो ना रहे, ठीक है, मतलब प्राइम फैक्टर्स निकालने हैं हमें। अब इससे हमें ये पता चलता है कि जब हम algebraic expressions को Factorisation करते हैं, जब algebraic expression का हम Factorisation करते हैं तो हमारे पास फैक्टर्स आ जाते हैं, ठीक है। algebraic expression को फैक्टराइज करने के बाद फैक्टर्स आ जाते हैं एंड जब फैक्टर्स को हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लिकेशन करने के बाद वो जो algebraic expression होता है वो दोबारा आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल अभी जो हमने किया इसके फैक्टर्स क्या थे, five comma x comma x plus three. जब Factorisation किया तो ये फैक्टर्स आएंगे, ठीक है। और जब हम इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तब दोबारा से algebraic expression ही आ जाता है, ठीक है, राइट। इस कॉन्सेप्ट को आप समझ लीजिए, ठीक है। अब यहाँ तक हमारा हो गया कि व्हाट इज Factorisation, बट किसी भी algebraic expression को Factorisation किस तरीके से किया जाता है, इसके अलग-अलग मेथड्स हैं फैक्टराइज करने के। तो अब वो नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग different types of factorisation method करेंगे, ठीक है। तो अब लोग हम अब हम लोग first method, now we will do the factorisation methods. ये सारे हम Factorisation Methods करेंगे। First method is when each term of the given algebraic expression contains a common monomial, right? Common monomial is important. जो भी algebraic expression दे रखा होगा उसमें कुछ कॉमन होगा, मतलब जो टर्म्स दे रखे होंगे उनमें कुछ कॉमन दे रखा होगा एंड दैट इज मोनोमियल। हम इसको एग्जाम्पल्स के थ्रू करेंगे, ठीक है। अब ये different different types of methods बता रहे हैं हम Factorisation करने के। फॉर एग्जाम्पल Three x plus twenty one ये एक algebraic expression है। इसमें कितनी टर्म्स हैं? Two terms, one and two, क्योंकि इनके बीच में प्लस आ गया। प्लस माइनस जब आ जाता है तो वो टर्म्स डिवाइड हो जाती हैं। ये टू टर्म्स हैं, बाइनोमियल है, ठीक है। लेकिन इन दोनों टर्म्स में कुछ कॉमन है एंड वो जो कॉमन है वो हमें ढूंढना है क्या है। अब देखिए, पहले मैं थोड़ा सा डिटेल में बताती हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा तो आप ओरली कर सकते हैं। ये एक टर्म है, इसके क्या फैक्टर्स हैं? थ्री एंड एक्स फैक्टर्स हैं। हमने फैक्टर्स निकाला सीखा हुआ है algebraic expressions में, आप वो चेक कर सकते हैं मेरे algebraic एक्सप्रेशन के वीडियो में, ठीक है। और अभी भी हमने लास्ट में सीखा कि थ्री एक्स के क्या फैक्टर्स हैं, थ्री और एक्स। अब ट्वेंटी वन के क्या फैक्टर्स हैं? अब देखिए हम थ्री और सेवन लिख सकते हैं इसके फैक्टर्स। ट्वेंटी वन के फैक्टर्स क्या लिख सकते हैं? प्राइम Factorisation कर लीजिए, थ्री सेवन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। अब इन ये थ्री एक्स हो गया, थ्री सेवन हो गया। अब इन दोनों में कॉमन क्या आया? थ्री, राइट, थ्री आ गया कॉमन। तो ये तो अभी मैंने आपको समझाया, एग्जाम में आपको इस तरीके से नहीं करना, ये सब आप ओरली अपने माइंड में कर लेंगे जब आपको आ जाएगा, but you have to practice many sums for that. अब हम लोग इसमें से कॉमन क्या लेंगे? थ्री, ठीक है। जब भी हम कुछ कॉमन लेते हैं तो फिर हमें ब्रैकेट ओपन करना पड़ता है। अब हमने इस फर्स्ट टर्म में से थ्री कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचेगा? एक्स, राइट। उसके बाद प्लस का प्लस लगा दीजिए। उसके बाद अब इस ट्वेंटी वन में से भी हमने थ्री कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचना चाहिए? सेवन। अब क्यों अंदर सेवन क्यों बचना चाहिए, कैसे किया? इसका मतलब ये है कि अगर हम ब्रैकेट दोबारा से खोलते भी हैं तो इसको हटा भी देते हैं तो आंसर हमारा यही आना चाहिए, ठीक है। जब हम खोलेंगे तो क्या करेंगे, बाहर वाली टर्म को अंदर वाली टर्म से मल्टीप्लाई करते हैं, राइट। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी हो जाती है, तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इससे करेंगे, तो आंसर algebraic एक्सप्रेशन ही होना चाहिए, राइट। ये भी हमने डिस्कस किया ना, जब हम फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो algebraic एक्सप्रेशन ही आता है। तो अब अगर इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो कैसे, थ्री को मल्टीप्लाई किया थ्री एक्स प्लस थ्री को मल्टीप्लाई किया सेवन से ट्वेंटी वन, सेम आ गया। तो हम लोगों को जब कॉमन लिखना होता है तो इसी तरीके से करके लिखना होता है कि जब हम दोबारा से ओपन करेंगे तो सेम algebraic एक्सप्रेशन आएगा, ठीक है। तो आप ये अगर लिखने का तरीका सीख जाएंगे तो algebraic एक्सप्रेशन एकदम सॉल्व आप इजीली कर सकते हैं। थ्री कॉमन लिया, अंदर चेक कर लीजिए थ्री एक्स, ठीक है, प्लस लगाया ट्वेंटी वन। हम थ्री को किससे मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी वन आ जाए, सेवन आ जाएगा। तो आप आपको ये सब करने की ज़रूरत ही नहीं होगी कि फैक्टर्स निकाला, ये ये सिर्फ मैंने समझाने के लिए किया आपको, राइट। अब हम लोग एक एग्जाम्पल और कर लेते हैं इसका।
फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा four x square y minus eight x y square, right. अब आप देखिए ये दो टर्म्स है, कॉमन देखना है। पहले हम नंबर्स का कॉमन देख लेते हैं। यहाँ पे फोर है, यहाँ पे एट है। आपको हमेशा छोटे वाला साइड पे जाना है, ठीक है, क्योंकि कॉमन हमेशा छोटा ही होगा। जैसे टू एंड फोर है, इन दोनों में कॉमन क्या हो सकता है? जैसे ये टू हो गया, ये टू इंटू टू हो गया, तो कॉमन क्या हो सकता है? टू ही कॉमन हो सकता है। तो छोटे साइड पे जाना है। नंबर क्या है? फोर एट, तो कॉमन क्या होएगा फोर और एट में? फोर ले सकते हैं हम कॉमन, ठीक है। फोर हमने कॉमन ले लिया, क्योंकि हम एट को कैसे लिख सकते हैं? फोर टू ज़ा, तो जब ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे तो टू लिख देंगे। अब देखिए यहाँ पे एक्स है, एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स है, दोनों में छोटा क्या है? एक्स, राइट, तो एक एक्स ले लिया बाहर। वाई है, वाई स्क्वायर है, दोनों में कॉमन क्या है? वाई। अब हमारा कॉमन टर्म क्या आ गई ये। अब ब्रैकेट ओपन किया, अब आप अंदर की टर्म देखिए, हमने कॉमन ये ले लिया, इसमें से कॉमन ले लिया four x y, four x y, बचा क्या? एक एक्स बच गया, क्योंकि एक तो हमने बाहर ले लिया था, तो बच गया एक एक्स। उसके बाद माइनस का साइन है तो माइनस लगाइए, राइट। अब देखिए फोर तो हमने ले लिया, यहाँ पे एट था, फोर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि एट बन जाएगा? टू से, फोर टू ज़ा एट हो जाएगा, ठीक है। हमें यहाँ पे टू लिखना है, क्योंकि जब हम इस ब्रैकेट को खोलें तो फोर टू ज़ा एट ही आएगा आंसर। अब यहाँ पे क्या है, एक्स वाई हमने कॉमन ले लिया, एक वाई एक्स्ट्रा है क्योंकि वाई स्क्वायर है, तो ये, तो इसके फैक्टर्स क्या हो गए? Four x y, x minus two y. इसके फैक्टर्स क्या हो गए थे? Three x plus seven, right. तो this is the first method, common monomial method. अब हम लोग नेक्स्ट मेथड करते हैं। Now the next method is common binomial method. जैसे अभी हमने कॉमन मोनोमियल किया था, ये कॉमन बाइनोमियल है, ये भी मोनोमियल की तरह ही है। इसका भी मैं आपको एक एग्जांपल्स लेके समझा देती हूँ, ठीक है। For example three x two a minus five b, ये ब्रैकेट के अंदर है, ठीक है, प्लस फोर वाई फिर two a minus five b. This is an algebraic expression. इसमें कितने टर्म्स हैं? दो टर्म्स हैं। ये देखिए, ये one term and two term. अब ये जो ब्रैकेट में है, इसके बीच में माइनस है, आप ये, इसको ये कंफ्यूज मत होइएगा कि ये अलग अलग टर्म्स हो गई है। मैंने अभी पहले भी आपको बताया, ये ब्रैकेट के अंदर है एंड ये ब्रैकेट जो है यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, राइट। तो ये पूरी एक टर्म है, ये भी पूरी एक टर्म है। अब हमें इसको फैक्टराइज करना है by the common binomial method. इसका मतलब अब हमें इनमें से देखना है कि कॉमन क्या है। अब देखिए कॉमन क्या है, यहाँ थ्री एक्स है, ये फोर वाई है, ये दोनों तो अलग अलग हो गया। अब two a minus five b, two a minus five b, it means इन दोनों टर्म्स में से कॉमन है two a minus five b.
ये आपने कॉमन बाहर ले लिया, ठीक है। अब ब्रैकेट ओपन कीजिए। अब इस पूरी टर्म में से two a minus five b अगर आपने बाहर ले लिया तो अंदर क्या बचा, थ्री एक्स, राइट। उसके बाद प्लस है तो प्लस लगाइए। अब इस पूरी टर्म में से two a minus five b आपने कॉमन ले लिया था, राइट, बाहर ले लिया था, इन दोनों में से बाहर लिया ना ये कॉमन, तो इस वाली टर्म में अंदर क्या बचना चाहिए, फोर वाई, क्योंकि ये हमने बाहर ले लिया, बचा फोर वाई। तो इसको फैक्टराइज हो गया ये वाला। इसको फैक्टराइज करने के बाद क्या आया, two a minus five b three x plus four y, right, ठीक है। इसमें एक एग्जाम्पल हम लोग और कर लेते हैं ताकि आपको थोड़ा और क्लियर हो जाए। एक एग्जाम्पल मैं आपको और करा देती हूँ। Nine three x plus four y, three x plus y four y का होल स्क्वायर है, इसका मतलब ये दो बारी है, three x plus four y, three x plus four y, तो स्क्वायर लगा दिया, minus fifteen three x plus four y, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ एक बारी है। अब देखिए कॉमन, अब यहाँ पे नंबर्स भी हैं नाइन और फिफ्टीन, ठीक है। अब आप इसको प्राइम Factorisation के फॉर्म में लिख लीजिए, ये आप अपने माइंड में करेंगे, ठीक है, लेकिन अभी मैं आपको समझाने के लिए कर देती हूँ। नाइन को कैसे लिख सकते हैं, थ्री इंटू थ्री, और फिफ्टीन को कैसे लिख सकते हैं, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब थ्री इंटू थ्री और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन में कॉमन क्या आया, थ्री, ठीक है। तो अब हम लोग कॉमन क्या ले लेंगे नंबर्स में, थ्री, ठीक है, क्योंकि कॉमन है हमारा इधर थ्री और इधर भी थ्री। अब यहाँ three x plus four y दो बारी है, यहाँ three x plus four y एक बारी है, तो मैंने बोला कम वाली साइड पे जाना है, तो कॉमन क्या आ जाएगा, three x plus four y, इसको ब्रैकेट में लिखिए क्योंकि ये ब्रैकेट में है, ठीक है। अब आप ब्रैकेट ओपन कीजिए दूसरे वाला, ये हमारी कॉमन टर्म आ गई, कॉमन वाली। अब इस पूरी टर्म में से हमने ये वाला कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचना चाहिए, थ्री इंटू थ्री नाइन था, हमने एक थ्री बाहर ले लिया, इसका मतलब थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तब नाइन आ जाएगा, राइट। एक थ्री बच गया ना, जब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन आना चाहिए, नाइन आ गया। अब यहाँ पे दो बारी था three x plus four y, तो हमें three x plus four y अभी एक अंदर लिख देना है, और इसको आप क्योंकि एक स्क्वायर ये राउंड ब्रैकेट आ गया तो यहाँ पे आप स्क्वायर ब्रैकेट लगा दीजिए। अब ये माइनस है तो माइनस का माइनस लगाया। अब यहाँ पे फिफ्टीन था, अब एग्जाम में आप फैक्टर्स लिखने नहीं बैठेंगे बार बार, आप दिमाग लगाइए। थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन आया, थ्री को मैं किससे मल्टीप्लाई करूँ कि फिफ्टीन आए, थ्री फाइव ज़ा, राइट। थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन आ गया, थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन आ गया। अब three x plus four y common ले लिया था, इसमें से भी बाहर कॉमन ले लिया था, तो यहाँ पे क्या बचा, वन। तो वन लिखने की तो ज़रूरत नहीं है, ऐसे वन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो आंसर हो गया ये। तो हमारा अब three three x plus four y ये हो गया, राइट। अब जो ये अंदर वाली टर्म है इसको आप खोल सकते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स प्लस थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई किया, फिर थ्री को फोर से भी करेंगे क्योंकि बाहर लिखा है तो अंदर दोनों से होगा मल्टीप्लाई। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व वाई माइनस फाइव, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो ऐसे आपको बहुत सारे सम्स प्रैक्टिस करने पड़ेंगे तो आप एकदम परफेक्ट हो पाएंगे। आपको एक दो सम करने से बात नहीं बनेगी। तो आई रिकमेंड या आई रिक्वेस्ट यू कि प्लीज़ बहुत सारे सम्स कीजिए ताकि आप बहुत अच्छे से algebraic expressions कर पाएँ। अब हम लोग थर्ड मेथड करते हैं। Now the third method is grouping and regrouping. इसमें भी हम एक एग्जाम्पल के थ्रू ही समझेंगे, राइट। एक एग्जाम्पल ले लिया, five A plus A B plus five B plus B square, ठीक है। अब ग्रुपिंग और रीग्रुपिंग का मतलब क्या होता है, आपको ग्रुप बनाने हैं कि जिसके बीच में आप कॉमन ढूंढ सकें। मान लीजिए मैंने एक ग्रुप ले लिया फाइव ए और ए बी, ठीक है। अब इनमें कॉमन क्या होगा, ए ए, ए कॉमन हो गया दोनों में। अब ये फाइव बी और बी स्क्वायर, इसमें कॉमन क्या हो गया, बी कॉमन हो गया। तो अब हम इसको कैसे कर सकते हैं, इसमें ए कॉमन है तो मैंने ए बाहर लिखा, इन दोनों टर्म्स को ये ग्रुप बना लिया हमने अपनी तरफ से, ठीक है। अब इसमें कॉमन ढूंढना है, इसमें कॉमन क्या है, ए और ए, दोनों टर्म्स में ए कॉमन है, ए बाहर लिख लिया, ब्रैकेट खोलिए। अब फर्स्ट टर्म में से ए कॉमन लिया तो अंदर क्या बचा, फाइव, राइट, प्लस का प्लस लगाया। इस टर्म में से ए कॉमन आ गया था, ए तो कॉमन लिया ना हमने, इसमें क्या बचेगा, बी, राइट। अब ये प्लस का यहाँ प्लस लगा दिया। ये जो ग्रुप बनाने की मैं बात कर रही हूँ कि ग्रुप बना लीजिए, ग्रुप आपको अपने माइंड में बनाना है कि आपको इसको ले लेना है, ये दोनों साथ में लिख लिए, साथ में ही थे, हमने उसी को ग्रुप बना दिया। अब इसमें से बी कॉमन है तो बी बाहर ले लेंगे, जब बाहर लेते हैं अंदर ब्रैकेट ओपन करते हैं, अब इसमें से बी कॉमन आ गया तो अंदर क्या बचा, फाइव, फिर प्लस, अब बी स्क्वायर, बी दो बार था उसमें से एक तो हमने बाहर ले लिया तो अंदर क्या बचेगा, एक बी, ठीक है। अब ये हमारा हो गया। लेकिन अब आप ये देखिए ब्रैकेट में five plus B, five plus B, आपको ये ध्यान रखना है जब भी आप ग्रुपिंग या रीग्रुपिंग वाला मेथड करेंगे कि जब आप ग्रुप बना रहे हैं तो जो ब्रैकेट्स के अंदर एक्सप्रेशन होगा वो सेम होना चाहिए, five plus B, five plus B. अगर यहाँ पे फाइव प्लस ए आया तो फाइव प्लस बी आता तो वो गलत होता, आपको ये एक्सप्रेशन सेम ही होना चाहिए, राइट। इसी तरीके से आपको ग्रुप बनाना होगा। अब देखिए, अब ये दोबारा से दो टर्म आ गई, ये पूरी एक टर्म, ये पूरी एक टर्म। अब इस पूरी टर्म्स में से कॉमन क्या है, फाइव प्लस बी इधर भी है, फाइव प्लस बी इधर भी है, तो अब हम फाइव प्लस बी बाहर ले लेंगे। तो अब इस पूरी टर्म में से फाइव प्लस बी बाहर आ गया तो अंदर क्या बचा, ए, ठीक है, प्लस का प्लस लिखिए, फाइव प्लस बी बाहर आ गया तो यहाँ पे क्या बचा, बी बचा। ठीक है, तो अब हमारा आंसर क्या आ गया, five plus b a plus b. अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैंने ये वाला ग्रुप ले लिया, लेकिन मैं ये ग्रुप भी ले सकती थी, फाइव ए और फाइव बी, इसमें फाइव कॉमन आ रहा है, और ये ग्रुप भी ले सकती थी। ठीक है, तो this is known as regrouping, right. आप कोई ग्रुप बनाइए या उसको अपनी मर्जी से चेंज करके दूसरा ग्रुप बना दीजिए। मैं अब इसको ऐसे लिख लेती हूँ, ठीक है, five a plus five b, मैं ये ग्रुप बना लेती हूँ, plus a b plus b square, right. अब मैं हम क्या करते हैं, इसमें से कॉमन ले लिया फाइव, फाइव बाहर आ गया, अंदर बचा ए प्लस बी। अब इसमें से कॉमन क्या आएगा, ये बी है तो बी, अंदर क्या बचेगा, यहाँ पर से कॉमन बी आया तो ए बचा और यहाँ पे आ गया बी। अब दोबारा से आप देखेंगे a plus b, a plus b, अंदर कॉमन सेम ही है, ए प्लस बी है, जैसे यहाँ पे फाइव प्लस बी था, फाइव प्लस बी था, ठीक है। अब हमने दूसरा ग्रुप लिया है, लेकिन ब्रैकेट के अंदर सेम चीज़ आनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। अब ये दो टर्म्स हो गई, इनमें से कॉमन क्या है, ए प्लस बी कॉमन आ गया। अब इस पूरी में से ए प्लस बी कॉमन आ गया तो अंदर क्या बचेगा, फाइव प्लस इसमें से ए प्लस बी बाहर लिख लिया था, बचा बी, तो आंसर क्या आ गया, a plus b five plus b, a plus b five plus b, दोनों आंसर सेम है, ठीक है। तो this is grouping and regrouping method. लेकिन अब आपके माइंड में ये uh, चल रहा होगा कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपको रीग्रुपिंग करनी है कि ग्रुपिंग करनी है कि कॉमन लेना है, तो ये सब आपको प्रैक्टिस से ही आएगा। जब आप सम्स बहुत सारे कर लेंगे एक टाइप में तो आपको पता चल जाएगा कि ये वाले मेथड में हमें इस टाइप से अप्लाई करना है, ये मेथड में हमें इस इस टाइप से अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये आपको आपके प्रैक्टिस से ही आएगा, आपको खुद से ही समझ में आ जाएगा। तो बस आप प्रैक्टिस कीजिए बहुत सारे सम्स, क्योंकि आपको मेथड पता चल गया, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब हम लोग फोर्थ मेथड कर अब हम लोग फोर्थ मेथड करेंगे यूजिंग आइडेंटिटीज़। ये आइडेंटिटीज़ आपने algebraic expressions में ऑलरेडी की हुई हैं, वही आइडेंटिटीज़ यूज़ करके हम Factorisation सीखेंगे। तो फर्स्ट आइडेंटिटी है a square plus two a b plus b square equals to a plus b whole square, right. ये वाली आइडेंटिटी आपको पता होगी। अब इस पे कैसे सम आएगा, एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। For example x square plus six x plus nine, इस टाइप का एक सम आएगा। आपको ऑब्जर्व करना होगा वो सम, क्या वो परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है कि नहीं बन रहा है। आपको परफेक्ट स्क्वायर के लिए देखना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे ए स्क्वायर है, ये बी स्क्वायर है, राइट। तो आपको इधर और इधर देखना पड़ेगा कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन रहे हैं। यस, देखिए ये तो ऑलरेडी एक्स स्क्वायर है, हम इसको एक्स स्क्वायर ऐसे लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर है तो इसको तो हमने एक्स स्क्वायर लिख दिया। नाइन क्या क्या है, थ्री का स्क्वायर, ये भी परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब आप यहाँ पे इसको इस तरीके से चेंज कीजिए कि ये टू ए बी की फॉर्म में आ जाए सिक्स एक्स को। तो आप कैसे लिखेंगे, टू, टू तो है ही फॉर्मूले में, इंटू ए, ए हमारा क्या है यहाँ पे, ए है हमारा एक्स, इंटू बी, बी हमारा क्या है यहाँ पे थ्री, ठीक है। अब जो ये algebraic expression जो हमें गिवन था उसे हमने फॉर्मूले के हिसाब से, आइडेंटिटी के हिसाब से चेंज कर दिया है। ये वही सेम चीज़ है, लेकिन हमने उसको आइडेंटिटी के हिसाब से लिख दिया। X square means a square plus two a, two a, a यहाँ पे क्या है हमारा एक्स इंटू बी, बी हमारा क्या है थ्री, ठीक है। तो ये हमारा चेंज हो गया। अब ये अब आइडेंटिटी में चेंज हो गया। अब इसकी आइडेंटिटी क्या है, a plus b whole square. तो हम इसको कैसे लिखेंगे, ए क्या है एक्स प्लस बी क्या है हमारा थ्री होल स्क्वायर, राइट। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं x plus three x plus three, क्योंकि x plus three x plus three दो बार है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको आइडेंटिटी यूज करके Factorisation करना होगा। अब आप खुद से देख लीजिए, x plus three whole square को अगर आप खोलेंगे तो क्या आएगा, x square plus three plus nine plus two a b का क्या आ जाएगा, सिक्स एक्स आ जाएगा। अल्टीमेटली जब आप इसको ओपन अप करेंगे तो हमारा जो algebraic expression गिवन है वही आ जाएगा। तो ये तो थी फर्स्ट आइडेंटिटी। हम अब मैं आपको सेकेंड आइडेंटिटी का एक एग्जाम्पल करके बता देती हूँ। सेकेंड आइडेंटिटी भी वही है सेम, बस उसमें माइनस लगता है, आपने ऑलरेडी किया हुआ है, राइट। तो सेकेंड आइडेंटिटी हम करेंगे a square minus two a b plus b square equals to a minus b whole square. तो ये इसका एक एग्जाम्पल ले लीजिए, x square minus eighteen x plus eighty one. आपको परफेक्ट स्क्वायर के लिए देखना है, ये एक्स स्क्वायर तो है ही ऑलरेडी, राइट। यहाँ पे एटी वन किसका परफेक्ट स्क्वायर है, नाइन, नाइन नाइन ज़ा एटी वन। अब आप इसको चेंज कर दीजिए टू ए बी की फॉर्म में, टू, अब ए क्या हो गया यहाँ पे हमारा, ये इक्वल्स टू है, यहाँ पे आपको इक्वल्स टू डालते हुए चलना है। ये ए क्या है हमारा एक्स, ठीक है, और b क्या है हमारा नाइन। अब आप देखिए चेंज करके यही वैल्यू आनी चाहिए, ये आप चेक कर लीजिएगा। देखो नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन एक्स माइनस का माइनस, आप चेक कर लीजिएगा कि आपने ठीक से पुट किया है कि नहीं किया। अब ये अब ये आइडेंटिटी में चेंज हो गया। अब आप इसको इस तरीके से लिख दीजिए, a माइनस बी, ए क्या है x, माइनस बी क्या है नाइन का होल स्क्वायर, राइट। तो इस तरीके से आपको आइडेंटिटी यूज करके Factorisation भी आएगा, तो आपको उसको उसमें परफेक्ट स्क्वायर के लिए देखना होगा। अब मैं आपको थर्ड आइडेंटिटी का बता देती हूँ। थर्ड आइडेंटिटी है a square minus b square equals to a plus b a minus b. वैसे आप लोगों के फोर आइडेंटिटीज थी algebraic expression में, लेकिन Factorisation में हम थ्री आइडेंटिटीज का ही करेंगे, आपको इतना ही एग्जाम में आएगा, आपके कोर्स में इतना ही है एट्थ क्लास में। तो अब इसका एक example sixteen x square minus eighty one y square. यहाँ पे क्या होगा कि या तो इस टाइप से दे रखा होगा या इस टाइप से दे रखा होगा, आपको चेंज करना होगा, राइट। तो अब आप देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, ये बी स्क्वायर ये एक परफेक्ट स्क्वायर, आपको इसको चेंज करना है इस तरीके से। सिक्सटीन एक्स स्क्वायर को आप कैसे लिख सकते हैं, फोर एक्स का होल स्क्वायर। अभी क्या लिखा हुआ है सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, एक्स के साथ सिर्फ स्क्वायर है, sixteen already as it is ही है, तो हमें सिक्सटीन को भी परफेक्ट स्क्वायर में चेंज कर देना है। फोर फोर द सिक्सटीन होता है, तो मैंने क्या किया फोर एक्स को ब्रैकेट में लिख दिया और होल स्क्वायर लिख दिया, सो दैट आप फोर एक्स होल स्क्वायर को खोलेंगे तो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर ही आएगा। Four x into four x, four x into four x क्या बन जाएगा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, राइट। तो इसको इस तरीके से करके मैंने लिख दिया। माइनस एटी वन को कैसे लिख सकते हैं, नाइन वाई का होल स्क्वायर, नाइन नाइन से एटी वन वाई स्क्वायर, तो अल्टीमेटली यही आ जाएगा। अब ये फॉर्मूले में चेंज हो गया a square minus b square, तो अब इसकी आइडेंटिटी किस तरीके से हम लिखेंगे, a plus b a minus b. अब ए क्या है यहाँ पे हमारा फोर एक्स और बी क्या है हमारा नाइन वाई, तो अब कैसे लिखेंगे four x plus nine y और four x minus nine y, right. अभी तो मैंने आइडेंटिटी ऊपर लिखी हुई है, लेकिन एग्जाम टाइम में जो भी आप आइडेंटिटी यूज़ करेंगे वो यहाँ साइड में ब्रैकेट में डाल के लिख देंगे कि हम लोग ये आइडेंटिटी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। A square minus b square, a plus b, a minus b, आपको ये आइडेंटिटी ब्रैकेट में लिख देनी होगी, राइट। तो इस तरीके से आप आइडेंटिटीज यूज़ करके अपने Factorisation कर सकते हैं। अब हम लोग लास्ट मेथड करेंगे Uh, that is middle term splitting method and that is the most important method of factorization. तो अब हम लोग middle term splitting. Now the last method is middle term splitting method and this is the most important method of factorization. Middle term से आपको समझ में आ रही है कि मिडिल मीन्स बीच वाली टर्म। तो मान लीजिए एक बीच की टर्म है इलेवन एक्स और इसमें जो साइड वाली टर्म है वो है थर्टी एंड जो इधर टर्म है वो है एक्स स्क्वायर। तो ये हमारा एक ट्राइनोमियल बन गया। ट्राइनोमियल मतलब जिसमें थ्री टर्म्स हैं और इसमें ये मिडिल टर्म ये हो गई। अब मिडिल टर्म को हमें स्प्लिट करना है, लेकिन आपको जो ट्राइनोमियल है वो क्या, कौन सा ट्राइनोमियल होना चाहिए जिसकी डिग्री टू हो। क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल बोलते हैं उसे, जिसकी डिग्री टू हो हमेशा, ठीक है। डिग्री वो होती है जो हाईएस्ट पावर होती है किसी भी एक्सप्रेशन की। इसमें हाईएस्ट पावर क्या है, टू। तो this is the quadratic trinomial और क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल में ही आपको मिडिल टर्म splitting आएगा। तो एक टर्म होगी एक्स स्क्वायर एक्स, एक हो गई कांस्टेंट, ठीक है। अब हमें मिडिल टर्म स्प्लिट करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अब आप ये जो कॉर्नर वाली टर्म्स हैं, ठीक है, इसको आप देखिए मल्टीप्लाई करना है आपको। आप ये देखिए इसको मल्टीप्लाई करने से क्या आंसर आएगा, थर्टी इंटू एक्स स्क्वायर। इसका मतलब हमारा आंसर आ गया थर्टी एक्स स्क्वायर, राइट। अब मिडिल टर्म को इस तरीके से स्प्लिट करना है कि आंसर जो है उनको मल्टीप्लाई करने से थर्टी एक्स स्क्वायर आ जाए और प्लस माइनस करने से माइनस इलेवन एक्स आ गए। आपको अब हम करेंगे तब समझ में आएगा एग्जैक्टली। लेकिन उससे पहले जब आप ये मल्टीप्लाई करते हैं थर्टी एक्स स्क्वायर तो जो नंबर आ जाता है थर्टी, मैं ये सजेस्ट करूंगी कि जो थर्टी आया आप उसका ना प्राइम Factorisation निकाल लीजिए। थ्री वन ज़ा, ठीक है, फाइव टू ज़ा, टू वन ज़ा, ये प्राइम Factorisation हो गया इस थर्टी का। अब आपके पास थ्री नंबर्स आ गए, एक तो आ गया थ्री, एक फाइव और एक टू। अब इस इन तीन नंबर से आपको आइडिया लगाना है कि आप मिडिल टर्म किस तरीके से स्प्लिट कर सकते हैं। देखिए अब कैसे करेंगे। <clears throat> फर्स्ट वाली टर्म तो हमें एज इट इज लिख देनी है। अब माइनस इलेवन एक्स को किस तरीके से स्प्लिट करें कि मल्टीप्लाई करने से थर्टी एक्स स्क्वायर आए, अब और प्लस माइनस करने से इलेवन एक्स। अब इसमें देखिए, अब आप ये एक है टर्म फाइव और ये है थ्री टू ज़ा सिक्स। अगर मैं थ्री टू ज़ा सिक्स और फाइव ले लेती हूँ तो मल्टीप्लाई करने से आएगा थर्टी और प्लस माइनस करने से आएगा इलेवन। कैसे? <clears throat> अगर मैंने लिखा minus five x minus six x, ठीक है, अब माइनस माइनस प्लस प्लस करेंगे तो six plus five eleven x बन गया और साइन कौन सा लगेगा, माइनस का। इसका मतलब एक कंडीशन तो हमारी सॉल्व हो गई कि प्लस माइनस जो भी है करने से हमारा बीच वाली टर्म आ रही है। अब मल्टीप्लाई करने से थर्टी एक्स स्क्वायर आ रहा है कि नहीं आ रहा ये चेक कीजिए। Minus five x Multiply by minus five x multiply by minus six x. Five six thirty minus minus plus x into x x square. जब मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस माइनस वन के प्लस हो जाता है, राइट, और x into x x square हो गया, तो हमारा थर्टी एक्स स्क्वायर बन रहा है। अब लास्ट में हमने लिख दिया थर्टी, राइट। अब आप देखिए Middle term हमने किस तरीके से स्प्लिट करी कि बीच को प्लस माइनस करके तो ये माइनस इलेवन एक्स ही आंसर आ गया, जो Middle term थी वही आनी चाहिए, और जो दो नंबर्स में हमने जो splitting की है उसको मल्टीप्लाई करने से थर्टी एक्स स्क्वायर आना चाहिए था। थर्टी एक्स स्क्वायर क्यों? क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई करके जो आंसर निकलेगा वही आना चाहिए था। तो हमें क्या करना होता है, जो मल्टीप्लाई करके आंसर आता है उसका प्राइम Factorisation निकाल लेते हैं, तो हमें आइडिया लग जाता है हमें splitting कैसे करनी है। अब सिंपल है, अब हमें इसको ग्रुपिंग वाला मेथड से करना है। इसको और इसको ग्रुप कर लीजिए, x बाहर लिया, एक x अंदर आ गया, माइनस इसमें से भी x बाहर आ गया था, फाइव आ गया, ठीक है। अब माइनस लिखा मैंने और सिक्स ले लिया अंदर और x आ गया, क्योंकि अब इसको ओपन अप करेंगे तो माइनस सिक्स एक्स हो जाएगा, और माइनस सिक्स की टेबल में थर्टी कब आता है, फाइव पे। हमें अंदर सेम चाहिए था, x minus five, x minus five. अब क्यों माइनस क्यों लिखा है यहाँ पे, मा, ये माइनस सिक्स एक्स तो हो जाएगा, लेकिन यहाँ क्या था, प्लस, माइनस माइनस, जब हम ओपन करते हैं तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, राइट। तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे माइनस लिखा और हमें ब्रैकेट में सेम चाहिए, ठीक है। तो ये माइनस लिखने से हमारा सॉल्व हो रहा है ये कंडीशन, क्योंकि जब हम ओपन करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो रहा था। अब अगेन ये दो टर्म आ गई हमारे पास, अब x माइनस फाइव इधर भी कॉमन, x माइनस फाइव इधर भी कॉमन, तो x माइनस फाइव बाहर ले लिया, अंदर क्या बचा, यहाँ पे क्या बचा इस टर्म में x, और इधर इस टर्म में क्या बचा, माइनस सिक्स। तो हमारा आंसर क्या हो गया, x माइनस फाइव और x minus six is the answer, right. आपको इस पे बहुत सारे सम्स करने पड़ेंगे तभी आपको Middle term splitting बहुत अच्छे से आएगा। एक दो सम्स करने से नहीं आ पाएगा, आपको प्रोसीजर सीख लीजिए, उसके बाद आप अपनी बुक एक्सरसाइज या कोई आपके पास एक्स्ट्रा बुक हो तो उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए। मैं एक दो एग्जाम्पल प्रॉब्लम इसमें और कराती हूँ तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब हम लोग एक एग्जाम्पल और कर लेते हैं।
Middle term splitting में for example two x square minus three x minus nine. आप केयरफुली देखिएगा, अब मैं डायरेक्ट डायरेक्ट करूँगी, ठीक है। अब देखिए two x square multiply by minus nine करने से कितना आ रहा है, नाइन टू जा eighteen x square minus eighteen x square minus nine multiply by two x square. ये सब आपको लिखना नहीं है एग्जाम में, ये सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए बता रही हूँ। जो सम हम यहाँ करेंगे वही आपको एग्जाम में करना है। नाइन टू ज़ा eighteen minus eighteen x square. Sign important है, जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन को भी कंसिडर करेंगे, ठीक है। अगर इसके आगे माइनस था तो आपको माइनस लिखना पड़ेगा, यहाँ पे भी अगर माइनस होता तो माइनस लिखना पड़ता। तो यहाँ पे माइनस एटीन एक्स स्क्वायर आना चाहिए और बीच में है minus three x, plus minus करने से ये आना चाहिए। मैंने आपको बोला जब मल्टीप्लाई करेंगे तो जो नंबर होगा उसका प्राइम Factorisation निकाल लीजिए। एटीन का टू नाइन ज़ा थ्री थ्री ज़ा एंड थ्री वन ज़ा। इससे क्या होता है, आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाता है कि आप कौन कौन से दो नंबर ले सकते हैं, क्योंकि Middle term splitting करनी है हमें, सिर्फ दो नंबर लिखने हैं, ठीक है, स्प्लिट करके। तो आइडिया हो जाता है हम कौन से दो नंबर लें कि हमारा आंसर ठीक आ जाए, राइट। तो अब देखिए हमारा आंसर चाहिए हमें माइनस थ्री एक्स। अगर मैं इन दोनों को ले लेती हूँ, थ्री टू ज़ा सिक्स और ये ले लेती हूँ थ्री, तो सिक्स में से थ्री गया, थ्री आ जाएगा, राइट। और सिक्स थ्री ज़ा एटीन भी बन रहा है। इट मीन्स मैं ये दो नंबर्स कंसिडर कर सकती हूँ, सिक्स और थ्री। आपको एक को ग्रुप आपको देख लेना है, मतलब मैचिंग करके मल्टीप्लाई करके कि हाँ ये एक नंबर बन रहा है, ये एक नंबर बन रहा है, इस तरीके से, ठीक है। तो ये मुझे इजी लगता है, इसलिए मैं आप लोगों को भी इसी तरीके से बता रही हूँ। अदरवाइज आप जो एटीन है उसके फैक्टर्स भी निकाल सकते हैं कि वन टू थ्री और उसके बाद सिक्स एटीन, कि ऐसे भी आप फैक्टर्स निकाल के भी आप कर सकते हैं कि फैक्टर्स निकालने के बाद आप जो फैक्टर्स आएंगे उसमें से आप चूज़ कर सकते हैं कि आपका कौन से दो नंबर ले सकते हैं Middle term splitting के लिए। लेकिन ये भी एक ईजी मेथड है, तो आप इससे भी कर सकते हैं। अब देखिए फर्स्ट टर्म तो हमें two x square as it is लिख देनी है। सेकेंड टर्म में आपको किस तरीके से लिखना है कि प्लस माइनस करके माइनस थ्री एक्स आंसर आएगा, माइनस आगे माइनस, तो इट मीन्स जब माइनस आगे आ रहा है तो हमें बड़ी डिजिट के साथ माइनस लेना चाहिए, क्योंकि जो साइन होता है वो बड़ी डिजिट के साथ के हिसाब से लिखते हैं। तो हम लिखेंगे minus six x plus three x. अब देखिए माइनस प्लस माइनस, सिक्स में से थ्री गया, थ्री एक्स आ गया, साइन क्या लगेगा माइनस बड़े वाले के साथ वाला, तो एक कंडीशन सॉल्व हो गई। अब minus six x into three x करिए, सिक्स थ्री ज़ा एटीन एक्स स्क्वायर और माइनस का साइन आ गया, राइट। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, minus six x multiply by three x करिए, सिक्स थ्री ज़ा एटीन एक्स स्क्वायर माइनस का माइनस आ गया, तो हमारा माइनस एटीन एक्स स्क्वायर भी आ गया। तो इट मीन्स ये हमारी Middle term splitting एकदम करेक्ट है। उसके बाद माइनस नाइन लिख दीजिए। अब वही रीग्रुपिंग वाला, अब देखिए ये दो टर्म्स हैं, अब नंबर भी है इसमें टू और थ्री, मैंने बोला छोटे वाले साइड पे जाना है तो टू कॉमन आएगा और एक्स एक्स में कौन सा कॉमन है, एक एक्स कॉमन आ जाएगा। तो अब टू एक्स स्क्वायर में से टू एक्स हमने बाहर ले लिया, अंदर कितना बचा एक्स, माइनस लगाइए। अब सिक्स, यहाँ पे सिक्स है, हमने टू बाहर ले लिया तो टू की टेबल में सिक्स कब आएगा, थ्री पे। देखिए अब आप खोलेंगे तो टू थ्री से सिक्स ही बन जाएगा और एक्स एक्स ऑलरेडी बाहर है तो ये आ गया। अब प्लस थ्री, अब इन दोनों में देखिए इसमें कॉमन क्या है, थ्री कॉमन है, एक्स कॉमन नहीं है, तो ब्रैकेट ओपन किया, एक्स लिखा, माइनस, अब थ्री की टेबल में नाइन कब आता है, थ्री पे, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अब ब्रैकेट के अंदर हमारा सेम आ गया, x minus three x minus three. अब x minus three x minus three दोनों है, कॉमन ले लिया, यहाँ अंदर क्या बचा, अगर मैंने ये कॉमन ले लिया तो बाहर टू एक्स, और यहाँ पे क्या बचा, प्लस थ्री। तो answer is x minus three and two x plus three. तो होप आपको Middle term splitting समझ में आया होगा, नहीं आया हो तो प्लीज़ एक दो बार रिपीट करके देखिए, समझ में आ जाएगा। एंड उसके बाद आप अपने सम्स ज़रूर कीजिए, ठीक है, तभी आपको पता चलेगा कि आपको कितना समझ में आया है नहीं आया है, राइट। तो आ, ये Factorisation तो हमारा हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक करते हैं। Now the next topic is division of algebraic expressions. अभी तक हमने addition, subtraction and multiplication of algebraic expressions किया था, राइट, algebraic expressions chapter में। अब हम लोग डिवीजन करेंगे। इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हैं। हम लोग फर्स्ट टाइप लेते हैं monomial by another monomial, division of a monomial by monomial, right. इसका एक एग्जांपल ले लीजिए। एक monomial by monomial means division one term by one term. अब है थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर वाई की power five by minus nine x y, इसको आपको डिवाइड करना है तो आप कैसे कर सकते हैं, thirty six x square y five y की power five nine x y minus, ठीक है। अब आप देखिए जो नंबर्स हैं आप उसको ऐसे लिख लीजिए। उसके अलावा आप ऐसे कर सकते हैं कि एक्स स्क्वायर है, एक्स को दो बारी, वाई फाइव है तो वाई को फाइव टाइम्स, One two three four five and नीचे है एक्स एंड वाई, राइट। इस तरीके से कर लीजिए। अब आपको ये नंबर्स कट करने हैं, सिंप्लीफाई। हमें कट कैसे करना होता है? सेम नंबर से कट करना होता है, मतलब ये दोनों नंबर सेम टेबल में आने चाहिए। अब देखिए ये नाइन है, थर्टी सिक्स है, आप खुद सोचिए कि दोनों नंबर सेम टेबल में कब आएंगे। होप आप लोगों को सिंप्लीफिकेशन आता है, बट फिर भी मैं आपको बता रही हूँ सेम नंबर से कट करना है कि नाइन वन ज़ा नाइन, फोर ज़ा थर्टी सिक्स, फोर की टेबल में आता है, थर्ट थर्ट नाइन की नाइन वन ज़ा नाइन और नाइन की टेबल में थर्टी सिक्स कब आता है? फोर की टेबल में। तो हमने ऊपर नीचे को किससे कट किया? नाइन से कट किया। नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स और माइनस का माइनस। अब एक एक्स से ये एक एक्स कट गया, एक वाई से एक वाई कट गया, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? अब ये माइनस नीचे है तो हम इसको माइनस को ऊपर लिख देंगे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नीचे है तो आप ऊपर ले जा सकते हैं। माइनस फोर, अब एक्स कितने बच गए हमारे पास? एक्स हमारे पास एक बच गया और y कितना बच गया? y की पावर फोर, y फोर, राइट। तो आंसर हमारा हो गया माइनस फोर एक्स वाई की power four, this is the answer, right. अब एक तो ये तरीका है कि y की पावर हमने सबको सेपरेट करके लिख दिया, बट अगर मान लीजिए यहाँ पे y की पावर ट्वेंटी होती, इसको अगर हम ट्वेंटी कर देते हैं तो हम क्या y ट्वेंटी टाइम्स लिखते हैं एग्जाम में? तो वो तो बहुत लंबा प्रोसीजर हो जाएगा, उसमें आपका बहुत टाइम जाएगा। तो आपको ऐसा क्या करना चाहिए कि भाई ये छोटा प्रोसीजर हो जाए? तो इसी सम को हम किस और तरीके से कर सकते हैं वो अब मैं आपको बता देती हूँ। आप लोगों ने एक्सपोनेंट्स में ये फॉर्मूला किया है, x की पावर m, x की पावर n इक्वल्स टू x की पावर m माइनस एन। जब बेसिस सेम होते हैं, डिवीजन होता है, तो x की पावर m माइनस एन हो जाती है। ये फॉर्मूला आपने सेवन्थ में भी किया है एक्सपोनेंट्स में एंड एट्थ में भी किया है, राइट। तो अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं? हम लिख सकते हैं थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर वाई की power five divided by minus nine x y. अब आप क्या कीजिए, हम इसको करेंगे, आ, अब आप ऐसे कर लीजिए इसको thirty six divided by minus nine. अब x और x टर्म इस फॉर्मूला लगाइए, ये यहाँ पे टू है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन है, कुछ नहीं है तो वन है पावर। तो x को कैसे लिख सकते हैं, टू माइनस वन इस फॉर्मूले के हिसाब से, मल्टीप्लाई बाय y की पावर फाइव minus one, right. Nine one ज़ा नाइन फोर ज़ा, माइनस फोर एक्स, टू में से वन गया वन आ गया, और वाई की पावर फाइव में से वन गया फोर आ गया। सी आंसर तो वही रहा जो पहले आया था, बट ये हमारा इजी हो गया, ठीक है। बस हमें ये फॉर्मूला यूज़ करना है एक्सपोनेंट वाला, दैट्स इट। तो अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक करते हैं डिवीजन में ही। Now the next is division of a polynomial by monomial. Polynomial means जिसमें वन टर्म हो, टू हो, थ्री हो, फोर टर्म्स हो, उन सबको हम पॉलिनोमियल बोलते हैं। तो कितनी भी टर्म्स आए उसको मोनोमियल से डिवाइड करना है। तो अब हम कैसे करेंगे, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। Three x, three x cube y square two x square plus two x square y plus fifteen x y by, इस पूरे एक्सप्रेशन को आपको डिवाइड करना है थ्री एक्स वाई से, ठीक है। This is the sum. अब आपको कैसे करना है ये देखते हैं। देखिए three x cube y square, इस पूरे एक्सप्रेशन को डिवाइड करना है थ्री एक्स वाई से। तो हम क्या करेंगे, थ्री एक्स वाई सबसे डिवाइड करना है, ठीक है। तो plus two x square y divided by three x y plus fifteen x y divided by three x y, right. Actually में हमें सबसे डिवाइड करना था। ऐसे अगर आप देखिए, ऐसे मैं लिख के आपको पहले दिखा देती हूँ। आपको सबसे डिवाइड करना था थ्री एक्स वाई से, इससे भी, इससे भी, इससे भी। अब मैंने क्या किया, इन सबको सेपरेट कर दिया और थ्री एक्स वाई सबके नीचे लिख दिया, क्योंकि इसका एग्जैक्ट मीनिंग यही है, राइट। ये प्लस हो गया और यहाँ पे ये प्लस हो गया, यहाँ पे मैंने लिख दिया थ्री एक्स वाई और यहाँ पे भी लिख दिया थ्री एक्स वाई, ठीक है। अब आपको डिपेंड करता है कि आप कौन सा मेथड यूज़ कर सकते हैं, जो आपको इजी लगे आप वो कीजिए, या तो आपको सबके नीचे थ्री एक्स वाई लिख दीजिए और ऊपर वाली टर्म्स में से फिर कॉमन जो टर्म्स हैं वो कॉमन जो नंबर्स हैं वो बाहर निकालिए और उसके बाद उसको सॉल्व कीजिए। लेकिन एक मेथड ये भी है, अभी हम लोग ये वाला मेथड करते हैं। अब देखिए ये थ्री से थ्री कट गया, ऊपर नीचे कट सकता है, मल्टीप्लाई में भी ऊपर कोई और टर्म है नहीं। अब यहाँ पे एक्स क्यूब है, यहाँ एक्स है, तो हम कैसे लिख सकते हैं, जैसे अभी हमने सीखा, एक्स की पावर थ्री, थ्री माइनस वन और वाई की power two, two minus one, right. अब प्लस लिख दीजिए, अब टू बाई थ्री, टू और थ्री ऐसे नंबर्स हैं जो किसी एक टेबल में नहीं आते because they are prime prime numbers. तो टू बाई थ्री को हम ऐसे ही लिखेंगे। अब यहाँ पे x की पावर टू, नीचे है वन, तो टू माइनस वन, और y और y है तो y से तो y कट जाएगा, ठीक है, plus fifteen by three, fifteen by three को काट दीजिए, थ्री वन ज़ा थ्री फाइव ज़ा, सेम टेबल में आने चाहिए वो दोनों नंबर्स, उसी टेबल के नंबर्स, उसी टेबल नंबर से हम काटते हैं। थ्री से काटा मैंने, थ्री की टेबल में थ्री कब आता है वन पे, थ्री की टेबल में फिफ्टीन कब आता है फाइव पे, तो आंसर इज फाइव। अब x से x कट गया, y से y कट गया, तो ये आ गया। अब यहाँ पे three minus one x square y two minus one y plus two by three x, two minus one x plus five. तो x square y two by three x plus five is the answer, ठीक है। तो ये इजी है, आप इस तरीके से कर सकते हैं, या फिर सबके नीचे थ्री एक्स वाई कॉमन लीजिए और ऊपर फिर आप देखिए कि क्या आप कॉमन बाहर निकाल सकते हैं, उस तरीके से भी आप प्रोसीड कर सकते हैं। लेकिन ये मेथड इजी है तो आप ये फॉलो कर सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक करते हैं। अब हम लोग करेंगे division of a polynomial by a polynomial. Polynomial आपको पता है क्या होता है, तो पॉलिनोमियल बाय पॉलिनोमियल वाले सम्स बहुत आते हैं एग्जाम में, राइट। तो अब हम लोग एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, उसके हिसाब से मैं आपको समझाती हूँ। Two x square plus six x को आपको डिवाइड करना है बाय एक्स प्लस थ्री से, राइट। ये पॉलिनोमियल बाय पॉलिनोमियल। अब हम करेंगे two x square plus six x divided by x plus three. अब x प्लस थ्री ये एक एक्सप्रेशन है, इसको हम और रिड्यूस नहीं कर सकते, बट ऊपर वाले में हम कुछ कर सकते हैं, इसको रिड्यूस कर सकते हैं, इसके फैक्टर्स हम अलग कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। इसमें कुछ फैक्टर्स हम सेपरेट नहीं कर सकते। अब हमने Factorisation समझ में आ गया, हमने फैक्टर Factorisation के मेथड सीख लिए, तो उस मेथड को, कोई भी एक मेथड को यूज़ करके आप ऊपर वाले एक्सप्रेशन को फैक्टराइज करिए, राइट। हमें फैक्टराइज करना है ऊपर वाली टर्म को, नीचे वाली ऑलरेडी फैक्टराइज है उसको कुछ और नहीं कर सकते। अब हम ऊपर वाली में क्या करेंगे, हम लोग ऊपर वाले में कॉमन लेंगे कुछ। देखिए ये नंबर है टू, ये सिक्स है, इसमें कुछ कॉमन आ सकते हैं, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स है, कॉमन आ सकता है। तो ऊपर वाले एक्सप्रेशन को कॉमन मेथड से हम लोग फैक्टराइज कर हाँ फैक्टराइज करते हैं, राइट। अब देखिए टू और सिक्स में मैंने टू कॉमन ले लिया, एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स है, कम पावर किसकी है, एक्स की, तो एक्स कॉमन ले लिया। अब ब्रैकेट ओपन कीजिए, टू एक्स स्क्वायर में से टू एक्स आ गया, तो अब अंदर क्या बचेगा यहाँ पे, एक एक्स, क्योंकि जब हम टू एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर ही आएगा। अब प्लस, अब यहाँ पे सिक्स है, ठीक है, यहाँ पे सिक्स आना चाहिए, लेकिन हमने टू तो पहले ही कॉमन ले लिया, तो टू हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स आए, थ्री से, टू थ्री ज़ा सिक्स। अब एक्स एक बाहर आ गया, तो अंदर कुछ नहीं बचेगा, क्लोज कर दीजिए, नीचे आ गया x प्लस थ्री, ठीक है। अब x plus three x plus three cut हो जाएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ ऊपर नीचे कट हो सकता है अगर सेम चीज़ हो तो, लेकिन यहाँ बीच में मल्टीप्लाई होना चाहिए, सब कुछ मल्टीप्लाई में होना चाहिए तभी कट होता है। अगर मान लीजिए यहाँ टू एक्स प्लस, यहाँ बीच में प्लस होता कहीं पे और फिर एक्स प्लस थ्री होता, नीचे एक्स प्लस थ्री होता, तो हम कट नहीं कर सकते थे, राइट। लेकिन सब कुछ अगर मल्टीप्लाई में हो, मल्टीप्लाई में मतलब ऊपर सिर्फ एक ही टर्म हो, नीचे भी एक ही टर्म हो, तो हम कट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमारा आंसर क्या आ गया इस केस में, two x, two x is the answer, right. तो this is the method which is given in NCERT, ये प्रोसीजर NCERT का है, राइट। बट ये मैंने एक बहुत ही इजी सम आपको कराया है, लेकिन आपको काफ़ी डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट सम्स आएंगे करने के लिए, जो कि इस मेथड से थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है करने के लिए। तो मैं आपको पॉलिनोमियल बाय पॉलिनोमियल डिवीजन का एक long division method करा देती हूँ, दैट इज़ ईजी एंड वो उससे आंसर बहुत जल्दी से आ जाता है, and that is not given in NCERT। But अगर आप उस मेथड को फॉलो करते हैं तो आपका आंसर क्विकली आ जाता है एंड कुछ गलतियाँ होने के भी उतने चांसेस नहीं होते। अब ये वैसे मेथड आपको इजी लग रहा होगा, आपको सोच रहे होंगे कि ये प्रोसीजर तो बहुत ईजी है, बट प्रोसीजर इसलिए ईजी है because I have taken very easy example. लेकिन अगर इसी में कोई बिगर पॉलिनोमियल आ जाता है, इधर भी बिगर पॉलिनोमियल आ जाता है, तो उस केस में आपको डिफ़िकल्टी हो जाती है। तो एक हम long division method कर, कर लेते हैं एंड वो आप फॉलो कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो जल्दी से कर लेते हैं। And that is the last topic of my. Now this is the long division method for division of a polynomial by a polynomial, ठीक है। अब देखिए इस एक्सप्रेशन को, इस पॉलिनोमियल को आपको डिवाइड करना है इस पॉलिनोमियल से। अब इस पॉलिनोमियल को देखिए, this is a quadratic trinomial, means जो Middle term हमने splitting सीखा था, इस पॉलिनोमियल को वैसे आपको उस Middle term वाले से सॉल्व करना पड़ेगा और उसके बाद टू एक्स प्लस वन से डिवाइड करना होगा। एक मेथड तो ये वाला है, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी हम यहाँ पे long division method करेंगे। Long division method एक, एक ही मेथड है, उसके अंदर फिर आपको Middle term splitting या कॉमन लेना या ग्रुपिंग वाला मेथड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल एक मेथड लीजिए और उससे आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग डिवीजन करते हैं इसकी, ध्यान से देखिएगा। आप डिवाइड का साइन बनाइए, Two x square plus five x plus two. आपके जो डिवीजन वाले सम्स होंगे Factorisation में, आप उन सम्स को long division से करके देखिएगा, आपको देखिए कितना इजी लगेगा। अब यहाँ पे आप लिख दीजिए टू एक्स प्लस वन, ठीक है। अब हम लोगों को इस मेथड में क्या करना है कि जो यहाँ जो अंदर वाली टर्म है उसको कम करते हुए जाना है, मतलब उसको हमें ज़ीरो बनाना है। कैसे? अब देखिए यहाँ टू एक्स स्क्वायर है, इसकी पहली टर्म क्या है टू एक्स। मैं टू एक्स को किससे मल्टीप्लाई करूँ कि ये टू एक्स स्क्वायर बन जाए? मैं टू एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई कर देती हूँ। टू एक्स को अगर मैं एक्स से मल्टीप्लाई करती हूँ तो ये टू एक्स स्क्वायर बन जाएगा, राइट। हमें साइंस का भी ध्यान रखना होगा। अगर यहाँ पे माइनस होता तो मेरे को यहाँ पे माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करना होता ताकि ये माइनस टू एक्स स्क्वायर बन जाता। इफ़ यहाँ पे अगर माइनस टू एक्स स्क्वायर होता तो मुझे माइनस एक्स से मल्टीप्लाई करना होता ताकि ये माइनस टू एक्स स्क्वायर बन जाता, लेकिन अभी हम प्लस से ही कर लेते हैं। इस टू एक्स को किससे मल्टीप्लाई करें कि टू एक्स स्क्वायर बन जाए? किससे मल्टीप्लाई करें? एक्स से, राइट। तो एक्स यहाँ लिखेंगे, this is the question. Two x को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स से कि ये टू एक्स स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। अब सेम इस एक्स को इस वाली टर्म से भी मल्टीप्लाई करना है। जितनी भी यहाँ पे टर्म्स होंगी इधर बाहर डिवाइज़र में, उन सब टर्म्स से आपको इस इस जो जो आपने क्वेश्चन में लिखा है उस सबसे मल्टीप्लाई करना होगा। लेकिन हमारे पास एक और टर्म है, तो x को वन से मल्टीप्लाई किया, x वन ज़ा एक्स, तो यहाँ लिख दिया प्लस एक्स, राइट। अब क्या करें, माइनस। हमने algebraic expressions में सीखा है जब भी हम कॉलम मेथड से माइनस करते हैं तो नीचे वाले साइंस चेंज हो जाते हैं। अब ये प्लस है तो ये माइनस बन गया, यहाँ पे भी ये प्लस है तो ये माइनस बन गया। अब देखिए ये ऊपर वाला two x square plus minus two x square, two x square में से माइनस टू एक्स स्क्वायर निकला तो क्या बन गया, ज़ीरो। ये तो आपस में कट हो गए, ठीक है। अब यहाँ क्या बचा, फाइव एक्स और ये क्या है, minus x, plus minus minus, five x में से वन है, आगे कुछ नहीं है तो वन, फोर एक्स। साइन कौन सा लगेगा, जो बड़े नंबर के साथ है, प्लस। अब ये जो नंबर, ये जो एक और टर्म बच गई है उसको नीचे ले आइए, ठीक है। अब अगेन आगे वाली टर्म देखिए फोर एक्स, और यहाँ पे भी अगेन आगे वाली टर्म देखिए four, two x. Two x को किससे मल्टीप्लाई करें कि फोर एक्स बन जाए। टू एक्स को मल्टीप्लाई करती हूँ टू से तो ये फोर एक्स बन जाएगा, टू टू ज़ा फोर एक्स, तो मैं क्या लिखूँगी, प्लस टू। अब इस टू को इस टू एक्स से मल्टीप्लाई कीजिए, क्या बनेगा, फोर एक्स। अगेन इस टू को इस वन से भी मल्टीप्लाई करना है, जितनी भी टर्म्स हैं उन सबसे मल्टीप्लाई करके लिखना होगा। टू वन ज़ा टू, राइट। अब अगेन माइनस कीजिए, ये माइनस हो गया, ये भी माइनस हो गया, four x plus minus four x आपस में कट गया, ये प्लस टू माइनस टू आपस में कट गया, आंसर आ गया ज़ीरो, राइट। तो हमारा रिमाइंडर आ गया ज़ीरो और क्वोशेंट आ गया हमारा एक्स प्लस टू, राइट। तो इसका आंसर क्या हो गया, एक्स प्लस टू, मतलब ये हमारा हो गया क्वोशेंट और ये हमारा हो गया रिमाइंडर, राइट। तो वैसे जब आप इसको दूसरे मेथड से सॉल्व करते तो एक्स प्लस टू ही आंसर आता। तो इस पे भी आप बहुत सारे सम्स कर सकते हैं, कोई और बुक भी रिफर कर सकते हैं। तो this is the last topic of my video. Hope you like my video and आपने बहुत कुछ सीखा है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए एंड बहुत सारे लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि सभी को फ़ायदा हो। एंड प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिए। Thank you, thank you very.